नमस्कार बच्चों, genius science में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और सारे पीरियड, सारे पेरेंट, टीचर और मेरे जो कुछ भी दोस्त अभी जो लाइव सेशन देख रहे होंगे और जो हमारा ये वीडियोस देख रहे होंगे, उन सबका genius science यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में अभी हम पढ़ने वाले हैं chemical reactions and equations, यानी कि केमिकल रिएक्शन का हम किस तरह से स्टडी कर सकते हैं। ये जो हमारा केमिस्ट्री का यानी कि साइंस पेपर नंबर, जो हमारा सेकंड पेपर नंबर है, सेकंड पेपर में हम किस तरह से इसका प्रिपरेशन कर सकते हैं, सेकंड पेपर में हम किस तरह से इसका, अ, तैयारी कर सकते हैं, इसके बारे में मैं अभी यहाँ आपको पढ़ाने वाला हूँ। जो आप अभी मेरे पीछे जो एक, अ, पेज देख रहे हैं, ये पेज में आप देख रहे हैं कि tenth chemical reactions and equations, how to study it, और इसका हमें स्टडी किस तरह से करना चाहिए और किस तरह से हम इसका प्रिपरेशन करना चाहिए। ये देखो बच्चों, ये जो चैप्टर है ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और आगे की पूरी केमिस्ट्री समझने के लिए, आगे की पूरी केमिस्ट्री समझ में आने के लिए ये जो चैप्टर है ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए इस चैप्टर के ऊपर आपको थोड़ा सा ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट, कॉन्सेंट्रेशन देने की ज़रूरत है। लेकिन मैं आपको एक बताना चाहता हूं, आपने एट्थ क्लास में एटॉमिक स्ट्रक्चर बा-, स्ट्रक्चर के बारे में लर्न किया है, उसके बाद आपने नाइन्थ क्लास में केमिस्ट्री के जो कुछ chemical reactions होते हैं, chemical reactions किस तरह से लिखे जाते हैं, chemical reactions लेने के लिए किस तरह फार्मूले का इस्तेमाल किया जाता है, इस बारे में बहुत अच्छी तरह से आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है। फिर भी, फिर भी मैं आपको कुछ भी पता नहीं है और आपने थोड़ा भी लर्न किया नहीं है, आपने, आपको किसी टाइप का इसके बारे में नॉलेज नहीं है, ऐसा समझ के मैं आपको ये चैप्टर पढ़ाने वाला हूं। आपको तो समझ में आ रहा है ना, यानी कि आपको इसके ऊपर एक परसेंट भी नॉलेज नहीं है, ऐसा समझकर मैं आपको ये चैप्टर बहुत स्लोली और बहुत अच्छी तरह से समझाने वाला हूं, क्योंकि ये व्यूज के बजाय मुझे आपको कंसेप्ट समझाने में बहुत आनंद आता है। अगर यानी कि आपको कंसेप्ट बहुत अच्छी तरह से, बहुत अच्छी तरीके से आप समझ जाएंगे, यानी कि मैं जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा मेरे जो स्किल है, ये स्किल चैप्टर पढ़ाते वक्त मैं मेरा स्किल लगाऊंगा, आपको किसी ही टाइप का टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये देखो इस तरह से ये जो चैप्टर है मेरे पीछे आप जो अभी देख रहे हैं, ये चैप्टर है हमारा chemical reactions and equation. इसमें हमें क्या-क्या लर्न करना है और किस तरह से लर्न करना है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन ये चैप्टर के बारे में मैं आपको डिटेल बताने वाला हूं।
डिटेल, डिटेल बहुत विस्तार से और बहुत डिटेल में एक्सप्लेनेशन इसका देने वाला हूं, यानी कि पूरा चैप्टर का ओवरलुकिंग कर रहा हूं मैं अभी यहां। ओके, तो चलो अभी हम देखते हैं इस चैप्टर में आपको लर्न करना है केमिकल रिएक्शंस। देखो हेडिंग क्या है चैप्टर की, chemical reactions and equations. Chemical reactions and equations है, यानी कि इसमें जो कुछ भी रिएक्शंस होती है वो रिएक्शन और इसमें जो कुछ भी Equations आते हैं। आपको मालूम है केमिस्ट्री, ये केमिस्ट्री का पार्ट है। केमिस्ट्री का स्टडी करना बोले तो आपको पीरियोडिक टेबल के बारे में बहुत विस्तार से मालूम होना चाहिए। पीरियोडिक टेबल का आपका स्टडी अच्छा होना चाहिए। इसलिए मैंने सबसे पहले सेकंड नंबर का चैप्टर आपका लिया है और वो चैप्टर है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। वो चैप्टर मैंने बहुत अच्छी तरह से लिया है। जो जो बच्चे ने ये चैप्टर के लिए प्रेजेंट नहीं थे उन सब बच्चों को मैं बता देता हूं, अगर इस चैप्टर के लिए आप प्रेजेंट नहीं थे, अगर लाइव सेशन के लाइव, लाइव सेशन के लिए आप रेडी नहीं थे, तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे प्लेलिस्ट में जाके इसके बारे में पूरा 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 आपको ज्ञान दिए वाला है। पूरा चैप्टर के वीडियोस मैंने बना है, उसका स्वाध्याय भी बनाया है, यानी एक्सरसाइज भी बनाया है, सब सब बहुत अच्छी तरह से इसके ऊपर मैंने वीडियोस बनाए हैं और अपलोड किए हैं। तो आप चैनल पे जा, जाके पहले आप अगर चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो बेल आइकॉन दबाओ और उसके बाद बेल आइकॉन दबा, यानी कि सब्सक्राइब करो, उसके बाद बेल आइकॉन दबाओ और बेल आइकॉन दबाते वक्त आपको इसे ऑल नोटिफिकेशन एक्टिवेट करो, नहीं तो कस्टम में जाके आप खाली देवव्रत का भी नोटिफिकेशन एक्टिवेट कर रख सकते हैं। उसके बाद आप जाइए, अ, ऊपर, ऊपर ही आएगा, वहां ऊपर होम रहेगा, होम के बाद वीडियो रहेगा। वीडियो मैंने जैसे जैसे अपलोड किया है वैसे वैसे सीक्वेंसली आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बाजू में प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में जाओ और आपने 10th class periodic classification of elements, ये एक प्लेलिस्ट है, उसके ऊपर क्लिक करो, अंदर पूरे पूरे वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से मैंने इसके बारे में, और इससे भी ज़्यादा बेहतरीन मैंने एक दूसरा भी पर्याय इसके ऊपर निकाला है और वो है हमारा वेबसाइट। हमारे वेबसाइट पे भी जाके आप वहां विजिट कर दीजिए, विजिट कर लो और विजिट करने के बाद चैप्टर वाइज वहां पूरा क्लास वाइज, चैप्टर वाइज और चैप्टर के सीक्वेंसली आपको वीडियोस वहां देखने को मिलेंगे। ओके, तो इस तरह से ये रहा, अ, इंट्रोडक्शन दिया मैंने कि कैसे कैसे आपको जो पिछला जो पार्ट है वो कैसा आपको स्टडी करना है। अब हम देखते हैं, अगर आपको पीरियोडिक टेबल एंड एलिमेंट के बारे में आपने बहुत अच्छी तरह से स्टडी किया है तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा। देखो मैं थोड़ा सा बाजू हट जाता हूं, थोड़ा सा साइड को हटता हूं, क्योंकि मुझसे ज़्यादा ये पीछे का पार्ट इंपॉर्टेंट है।
मेरा थोबड़ा देख देख के आप थक चुके होंगे, है ना, बराबर है क्या? बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जो कुछ समझो नया कोई बच्चा अगर इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ रहा है, कुछ डिफिकल्टी पूछ रहा है, कुछ डिफिकल्टी बोले तो टाइम टेबल मांग रहा है, तो टाइम टेबल आप यहाँ कमेंट करके उस नए बच्चे को बता दिया करो। चैप्टर कौन से कौन से हुए हैं ऐसा अगर किसी ने कमेंट करके पूछा तो चैप्टर भी आप बता दीजिए, क्योंकि बहुत सारा काम मेरा आप कर सकते हैं वहाँ बैठ के भी, अपने घर पे बैठ के आप वीडियो देखते देखते पढ़ते पढ़ते आप ये बता सकते हैं। ये मुझे आपकी तरफ से मुझे हेल्प चाहिए ये पूरा करने के लिए। ओके, तो चलो हम आगे का पार्ट आगे देखते हैं किस तरह से। देखो डरने का नहीं है, चैप्टर बहुत ईजी है, बहुत बहुत ईजी है और बहुत ईजी तरह से मैं ये चैप्टर आपका कंप्लीट करने वाला हूँ। आपको जो कुछ भी टेंशन आएगा वो पूरा का पूरा टेंशन मेरी तरफ शिफ्ट कर दो, मेरी तरफ भेज दो, मैं उसे निपटा लूंगा। ओके, चलो क्या क्या है तो chemical reactions, rules of writing the chemical reaction. और बच्चों अगर आपको डॉक्टर होना है, इंजीनियर होना है, होना है, कलेक्टर होना है, अगर आपको एरोप्लेन का पायलट होना है, आपको आर्मी में एक बड़ा ऑफिसर होना है, तो आपको ये चैप्टर बहुत जब बहुत अच्छी तरीके से समझ लेना है, बहुत बहुत यानी कि डिटेल इसके बारे में स्टडी करना है। ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो देखो केमिकल रिएक्शन है, इसके बारे में rules of writing the chemical reaction, chemical reactions हम किस तरह से लिख सकते हैं उसके बारे में आपको यहाँ दिया गया है। ओके, उसके बाद बैलेंसिंग अ केमिकल रिएक्शन, यानी कि जो कुछ भी केमिकल रिएक्शंस होते हैं उसका हम बैलेंस कैसे कर सकते हैं, यानी कि आपको NEET जी के लिए अच्छा सा अच्छा इसका आपका स्कोर करना है, आपको एनडीए में जाना है, आपको यूपीएससी प्रिपेयर करना है, तो आपको इसके ऊपर केमिस्ट्री के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस NEET जी और एमपीएससी यूपीएससी में पूछे जाते हैं। इसलिए आपको इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से आपको नॉलेज लेना पड़ेगा, ये मैं बार-बार आपको बता रहा हूं। टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस, तो ये चैप्टर में खाली इतने चार ही हेडिंग है, चार ही हेडिंग के बारे में अभी हम पढ़ने वाले हैं। ओके, तो आगे का पार्ट अभी हम देखते हैं। देखो चलो, तो आगे क्या है, यहां पूछा है what are the types of molecules of element and compounds. देखो एलिमेंट्स के टाइप्स, देखो what are the types of molecules of elements, molecules of element बोल, एलिमेंट के मॉलिक्यूल्स कौन से कौन से होते हैं उसका टाइप्स और कंपाउंड्स। उसके बाद what is meant by valency of element, यानी कि आपने ये पूरा नाइन्थ क्लास में लर्न किया है। अगर नी-, अगर आप एनसीईआरटी के हैं फिर भी आपने नाइन्थ क्लास में लर्न किया है, और अगर सीबीएसई है, सीबीएसई से है, सॉरी, अ, स्टेट बोर्ड से है, तभी आपने ये नाइन्थ क्लास में पढ़ा है। क्योंकि एनसीईआरटी का सिलेबस और नाइन, अ, सीबीएस, एनसीईआरटी का और एमएससीईआरटी का सिलेबस में थोड़ा सा डिफरेंस है, नॉर्मल डिफरेंस है। बहुत सारे बच्चे बताते हैं कि सीबीएसई के जो बच्चे हैं उन्हें लगता है कि हमारा सिलेबस बहुत वास्ट है और बहुत बड़ा है और हम आज सब, सब दुनिया के आगे हैं। वैसा नहीं रहता।
सब स्टेट बोर्ड और ये सी बी स्टेट बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड दोनों का ही सबका सिलेबस एक ही है, अब कुछ चेंज नहीं है उसमें। देखो इसके बाद हम लर्न करने वाले केमिकल रिएक्शंस किस तरह से आपको लर्न करने पड़ते हैं। तो यहाँ आपको केमिकल रिएक्शंस के बारे में फेनोमेनन, हमारे निसर्ग में जो कुछ भी फेनोमेनन है, जो फेनोमेनन हुए हैं, जो कुछ भी फेनोमेनन घटते हैं, जो फेनोमेनन रहते हैं, उसके बारे में आपको यहाँ कुछ पूछा गया है। किस तरह से पूछा है देखो, ये देखो, transformation of ice into water, transformation of ice into water, उसके बाद cooking of food, ripening of fruit, ripening of food, fruits, milk turn into curd, evaporation of water, digestion of food in the stomach, okay, size reduction of naphtha balls exposed to air. हम बाथ, बाथरूम में, किचन में वगैरह कहीं कहीं बहुत सारे जगह हम नैप्थेलिन बॉल रख देते हैं। वो क्यों रखते हैं, उसका साइज क्यों कम होता है, ये भी केमिकल रिएक्शन है। दोस्तों मैं आपको और एक बार बताना चाह, बात बताना चाहता हूं कि ये जो चैप्टर है हमारे कंप्लीट लाइफ से रिलेटेड है, कंप्लीट। इसका एक परसेंट भी आपसे लाइफ से रिलेटेड छोड़, यानी कि आपके लाइफ से बाहर है, ऐसा एक भी कंसेप्ट नहीं है और एक भी पॉइंट नहीं है। ये पूरा का पूरा हमारे लाइफ से रिलेटेड है, ये पूरे कंसेप्ट मैं आपको ईच एंड एवरी रिएक्शन हमारे लाइफ से कनेक्ट करके मैं आपको बताने वाला हूं, मैं आपको समझाने वाला हूं। ओके, जो ये वीडियो बाद में जो कुछ भी देखेंगे, जो बच्चे देखेंगे वो बोलेंगे बताने वाला हूं, पढ़ाने वाला हूं, लेकिन ये कहाँ है, तो इसके जो प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में आप वीडियो जाके देख सकते हैं, वो जो बाद में आने वाले बच्चों के लिए बता रहा हूं मैं। ओके, इसके बाद द अपैरेटस, ये देखो, do the following activities in the group of friends. आपके जो फ्रेंड का ग्रुप है, फ्रेंड के ग्रुप में ये आपको एक्टिविटी करनी है। तो एक्टिविटी करते वक्त आपको क्या करना, take help of your teacher wherever necessary. कैसा है, केमिस्ट्री का रिएक्शंस करना, केमिस्ट्री का जो कुछ भी आपको पढ़ना है तो आपको केमिस्ट्री के टीचर की हेल्प लेनी पड़ती है। अगर केमिस्ट्री लेबोरेटरी में कुछ एक्टिविटी दी गई है तो वो टीचर के अंडर ऑब्जर्वेशन ही आपको करनी पड़ती है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे केमिकल रहते हैं, वो केमिकल, अ, विगरस रहते हैं, करोजिव रहते हैं। अगर हमारे त्वचा के ऊपर, कपड़े के ऊपर पड़ जाते हैं तो कपड़ा जल जाता है, त्वचा जल जाती है, स्किन जल जाती है। इसलिए इसका स्टडी आपको, स्टडी बोले तो केमिस्ट्री लेबोरेटरी में कुछ एक्टिविटीज़ दी गई है तो वो अंडर ऑब्जर्वेशन ही करनी पड़ती है। खुद अकेले जाके कुछ आपके दोस्तों का ग्रुप जाके अगर वो केमिकल रिएक्शन करोगे तो कुछ डेंजर हो सकता है। ये देखो इस तरह से केमिकल, केमिकल्स है, यानी कि केमिकल कौन से कौन से केमिकल इस्तेमाल करने होते हैं इसके बारे में दिए गए हैं। और इसके बाद ये प्रोसीजर दी गई है। ये केमिस्ट्री का एक केमिस्ट्री लेबोरेटरी में आपको नजर आएगा। जब आप केमिस्ट्री लेबोरेटरी में जाके देखेंगे तो ये इस तरह से ये ट्राइपॉड रहता है, ट्राइपॉड रहता है।
इसे ट्राइक्वाइड भी कहा, कहा जाता है, ट्राइपॉड भी कहा जाता है। इस तरह से ये क्रूसिबल रहता है, उसमें लाइमस्टोन वगैरह रखा जाता है और ये बर्नर होता है, बर्नर से उसे हीटिंग दी जाती है। जब आप हीट वगैरह आप, मैं आपको बताऊंगा बाद में, इस तरह से इसको हीट देना है, इस तरह से ये करना है, वो करना है, इस तरह से मैं जब मैं आपको बताऊंगा एक्टिविटी में, तो इस तरह से ये चीज़ें आपको वहाँ लेनी है। ओके, और complete the following observation table with reference to the activities 1 to 5। ये जो एक्टिविटी दी गई है आपको, ये एक्टिविटीज दी गई है, तो एक्टिविटी के ये एक्टिविटी की हेल्प से आपको ये टेबल कंप्लीट करना होता है। यानी कि मैं आपको एक्टिविटी भी देने वाला हूं, यानी कि आपको एक्टिविटीज देने वाला हूं, यानी जो कुछ एक्टिविटीज है ये एक्टिविटीज हम सब मिलके करेंगे। ओके, ये भी एक्टिविटी आपको इस चैप्टर में इस तरह से पढ़ना है, यानी कि एक्टिविटी की हेल्प लेके आगे का पार्ट हमें लर्न करना है। ओके, त्यानंतर केमिकल Equations. केमिकल Equation बोले तो बच्चों इस तरह से ये केमिकल Equation होते हैं। अ, ये कौन सा है देखो, कॉपर सल्फेट और जिंक, ये दोनों का मिक्स किया है। कॉपर सल्फेट CuSO4, उसमें जिंक ऐड किया है। जिंक ऐड करने के बाद यहाँ क्या होता है, ये जो कॉपर है ना, ये कॉपर निकल जाता है और उसके जगह ये जिंक आके बैठता है। इस तरह से ZnSO4 प्लस Cu, इस तरह से ये है। इसके ऊपर बहुत मैं डेली लाइफ के एग्जाम्पल देके आपको मैं समझाऊंगा। ये पहले वाला निकल जाता है और दूसरा आके बैठता है, ये है ना, ये पहले वाला बैठता है, ये पहले वाला, ये जो पहले वाला है ये निकल जाता है, कॉपर है, ये निकल जाता है और इसके जगह ये दूसरे आके, दूसरा आके बैठता है। कैसा, अब याद में याद, याद रखना, अब याद रखना, ये जो एग्जाम्पल है ना, ये थोड़ा सा अलग सा एग्जाम्पल है, लेकिन मैं साइंस का टीचर हूँ, साइंस का टीचर हूँ, उस टाइप का एग्जाम्पल देने में मुझे कुछ हर-, हरगिज़ नहीं है। अ, और कुछ नेगेटिव भी आप मत सोचिए, क्योंकि साइंस है बोले तो आप तो देखते हैं आगे आपको reproductive system, human reproductive system learn करना है, मैरिज के सिस्टम वगैरह पूरा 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 आपको लर्न करना है, तो इसमें शर्माने की कुछ ज़रूरत नहीं है। मैं आपके साथ हूँ, आप मेरे साथ हैं, हम साथ साथ आप पढ़ेंगे, मैं पढ़ाऊँगा और आपके साथ साथ मैं पढ़ूंगा भी। इसलिए आपको थोड़ा सा, अ, असं जे संकुचितपणा ठेवण्याची आवश्यकता नाही है। थोडंसं दैनंदिन जीवनातले उदाहरण देऊन मी तुम्हाला समजावून सांगणार आहे इथे। ओके, आता इथून पुढे तुम्ही एक लक्षात ठेवायचं, दुसरा येत असेल आणि पहिला जात असेल तर सोसायटीमध्ये बऱ्याच ठिकाणी, बऱ्याच ठिकाणी समाजामध्ये तुम्ही एक एक्झाम्पल पाहिला असेल बघा, ते एक्झाम्पल होऊन सांगतो तुम्हाला। एका एका बऱ्याच ठिकाणी एका एका पुरुषाला दोन दोन बायका असतात, दोन बायका असतात। मग तुम्ही म्हणाल सर तुम्हाला किती आहेत? मला एक आहे, एक आहे, एक आहे, तीच व्यवस्थित आहे, आनंदी आनंदाचा घर आहे, सगळा मजेत संसार आहे, आई वडील लेकरं बाळं मित्र परिवार बहिणी सगळे सगळे कसे आहेत, मजेत आहेत, आनंदात आहेत. त्यामुळे मी अशा काही गोष्टीमध्ये भानगडीत पडायची आवश्यकता नाही. I am satisfied everywhere. Teaching फील्डमध्ये खूप समाधानी आहे, लेकरांच्या बाबतीत खूप समाधानी आहे, आईवडिलांच्या बाबतीत प्रचंड समाधानी आहे, मिसेसच्या बाबतीत प्रचंड समाधानी आहे. सगळीकडे मला मान मरातब इज्जत किंमत प्रतिष्ठा सर्व मला मिळत असते. त्यामुळे अशा काही लफड्यामध्ये पडण्याची आवश्यकता नाही बरं का, तुम्हाला सांगतोय विनोदानं. अ, ओके, मग आता आपण पाहूया, आता आपण इथे पाहूया. आता बरेच जण इथं कॉमेंट करत आहेत, सगळ्यांच्या कॉमेंटला मला उत्तर देणं शक्य होईलच असं नाही. ओके, तर आता इथं काय पाहायचं आहे लक्षात घ्या. नंतर समजा एखाद्या व्यक्तीने, एखाद्या व्यक्तीने जर दुसरं लग्न केलं, दुसरं लग्न केलं तर समजा हे झिंक म्हणायची त्याची झिंक बायको, आणि हा जो पहिला असेल, जो फर्स्ट असेल, जो फर्स्ट आहे तर that is called as copper. Okay, पहिल्याला त्याने डिवोर्स दिला, पहिल्याच्या सोबत भांडणं झाले, पहिलीसोबत त्याचे काहीतरी भांडणं झाले आणि भांडणं झाल्यामुळे कॉपर आणि सल्फेट हे दोघं जण नवरा बायको आहेत. लक्षात घ्या, कॉपर आणि हा सल्फेट हे दोघं जण मिस्टर आणि मिसेसेस आहेत. <clears throat> ओके, या दोघांचा डिवोर्स झाला, या दोघांचा डिवोर्स झाला. जगामध्ये डिवोर्स कोणाचेच होऊ नयेत, कधीच होऊ नयेत, ते उदाहरण सांगतोय तुम्हाला, ज्यांचं कोणाचे झाले असेल त्यांच्यावर त्या दोघांचा डिवोर्स झाला. डिवोर्स झाल्याच्या नंतर काय केलं माहिती आहे का, या सल्फेटने, या सल्फेट काकाने या झिंक बाईशी लग्न केलं. ओके, या झिंक बाईशी लग्न केलं आणि झिंक बाईशी लग्न केल्याच्या नंतर यांनी नवीन संसार थाटला आणि नव-, नवीन संसार थाटल्याच्या नंतर अशा स्वरूपाचा झिंक सल्फेट हा त्यांचा नवीन संसार सुरू झाला. हा नवीन घरोबा त्यांचा झाला झिंक सल्फेटचा. आणि हा कॉपर जो आहे ना, हे जे कॉपर आहे, हे कॉपर बिचारी निघून बाजूला गेली टेन्शनमध्ये, पण हे बी निघून जात नाही. हे बी जर याच्यासारखी जर रपटप असेल ना, नंतर ही कॉपरसुद्धा दुसरीकडे रिॲक्शन करते आणि दुसरीकडे रिॲक्शन करून ती दुसरा कंपाऊंड तयार करते. ओके, तर अशा पद्धतीचं हे एक्झाम्पल तुम्हाला मी सांगत आहे. अशा स्वरूपामध्ये खूप मजेशीर आपण हा धडा शिकणार आहोत. हा चॅप्टर माझ्या खूप मजेचा आहे, खूप आनंदाचा आहे, खूप मजा येते तुम्हाला चॅप्टर शिकताना, मस्त शिकवेन मी तुम्हाला. अ, कॅटालिस्टचं एक, एक पुढे एक्झाम्पल आहे. <clears throat> कॅटालिस्ट म्हणजे उत्प्रेरक. उत्प्रेरकचं सुद्धा मस्त एक्झाम्पल सांगितलं तुम्हाला. सगळे हो, सगळे सगळे केमिकल रिॲक्शन. आपने दाएं हाथ का, अपने हाथ, दाएं हाथ का मल बोलने से पहले अपने हाथ का मल ही नहीं है. बहुत सिंपल चैप्टर है, आपको भी बहुत इजी जाएगा. Writing the chemical reaction, chemical reaction किस तरह से हम लिख सकते हैं, लिखने के उनके जो कुछ भी रूल है, ये रूल बहुत बहुत अच्छी तरह से इसके बारे में हम पढ़ेंगे. ओके, बहुत अच्छी तरह से मैं आपको इसके बारे में पढ़ाऊंगा. ठीक है, ये देखो कॉपर सल्फेट है, ये कॉपर सल्फेट है, ये देखो यहाँ जिंक आ गया, जिंक सल्फेट हो गया.
आपको मैंने क्या बोला था, जिंक सल्फेट हो गया, कॉपर साइड को निकल गया। इसके बाद ये देखो कैल्शियम कार्बोनेट है, कैल्शियम कार्बोनेट के साथ इसकी रिएक्शन होने के बाद कैल्शियम ऑक्साइड तैयार होता है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाता है। ऐसे बहुत सारी इस चैप्टर में बहुत सारा डिवोर्स है, बहुत सारे शादियां हैं, बहुत सारे बहुत सारे नए नए रिलेशंस है यहाँ, बहुत सारा अच्छा पढ़ाने वाला हूँ। जो कुछ भी नया कोई वीडियो देखेगा टीचर वगैरह, क्या पढ़ा रहा है यार तू शादी और इसके बारे में दसवीं के बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, लेकिन भैया ये बच्चों को इस तरह से मैं पढ़ाऊंगा बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। समाज में क्या जैसे जैसे होता है, समाज के जो है समाज में कैसा प्रोसेसेस होते हैं, उस प्रोसेस का एग्जाम्पल दे के अगर इसको पढ़ाऊंगा तो थोड़ा सा समझ में आएगा, जल्दी समझ में आता है। ओके, देखो ये वेजिटेबल ऑयल है, हाइड्रोजन गैस है और निकेल कैटालिस्ट है। देखो आ गया हमारा कैटालिस्ट। बहुत कैटालिस्ट का मजे का एग्जाम्पल मैं बहुत आपको बता दूंगा, आगे आगे बता दूंगा, अभी नहीं, ये मैं कुछ मिनटों में ये आपको क्लियर करना है, चैप्टर में क्या क्या लर्न करना है। इस तरह से ये हुआ कुछ रिएक्शंस वगैरह इसके बारे में। Okay, the reaction of sodium chloride with the sulphur silver nitrate, silver nitrate की भी इस तरह से ये रिएक्शन होती है, किस तरह से क्या ऐड किया जाता है ये है, ये भी आपको इस चैप्टर में लर्न करना है सिल्वर नाइट्रेट के बारे में। ओके, इसके बाद आप देखने वाले हैं बैलेंसिंग अ केमिकल रिएक्शन। ये देखो balancing a chemical reaction, chemical reaction का बैलेंसिंग आप करने वाले हैं यहाँ। ये देखो इस तरह से आपको यहाँ दिया गया है बैलेंसिंग द केमिकल रिएक्शन। तो ये क्या क्या है देखो, केमिकल रिएक्शन बैलेंस करने के लिए जो एरो रहता है, एरो, एरो जो एरो रहता है ना, उसी एरो को हम शादी को गए होंगे ना, शादी को गए होंगे ना, बहुत बार शादी को गए होंगे, लग्नामध्ये गेला असाल, गेला असाल ना, तर लग्नामध्ये एक ब्राह्मण अस, ब्राह्मण असतो बघा, ब्राह्मण, अ, ब्राह्मण असतो, ब्राह्मण एका साईडला ब्राह्मण उभा राहतो, दुसऱ्या साईडला एक गावातला कार्यकर्ता उभा राहतो आणि दोघांमध्ये एक असा कापड धरलेला असतं बघा, कापड धरलेला असतो ना, नवा कपडा धरलेला असतो, रुमाल वगैरे असतो, चांगला रुमाल वगैरे त्या ठिकाणी भर-, धरलेला असतो, चांगला असतो, हं, स्वच्छ असतो, चार लोकांच्या समोर धरायचा असल्यामुळे शेंबूड फेंबूड पुसलेला रुमाल तिथं धरत नाहीत, नाक पुसलेलं पाय पुसलेला रुमाल तिथं धरत नाहीत, अ, त्याच्यावर स्वास्तिक चिन्ह काढलेलं असतं, काढलेलं असतं ना, आणि दोघांच्या मधामध्ये ते धरलेलं असतं. ते जे स्वास्तिक जे जे पडदा असतो ना, मधामध्ये जो कपडा असतो ना लग्नातला, तो कपडा म्हणजे इथला बाण आहे. तो कपडा म्हणजे काय आहे, इथला बाण आहे, त्याला आपण आंतरपाठ म्हणूया, आंतरपाठ, मधामध्ये धरलेला आंतरपाठ बाण. अ, इकडचे एका साईडला रिॲक्टंट, ओके, रिॲक्टंट असतात आणि दुसऱ्या साईडला प्रॉडक्ट असतात. तर हा मधामधला आपण हा आंतरपाठ समजूया. मधातला बाण म्हणजे आंतरपाठ, म्हणजे एका साईडला रिॲक्टंट असतात, दुसऱ्या साईडला प्रोडक्ट असतात. ते कसे असतात ते पुढे सविस्तररित्या या चॅप्टरमध्ये तुम्हाला समजावून सांगेल. Okay, steps in balancing a chemical reaction. Chemical reaction balance करण्याच्या ज्या काही स्टेप्स आहेत त्या स्टेप्स तुम्हाला खूप मजेशीर समजावून सांगेन मी. भिण्याची आवश्यकता नाही, टेन्शन घेण्याची आवश्यकता नाही. मी असताना तुम्हाला काय टेन्शन आहे, कुछ भी कच-, कच्चो टेंशन नहीं लेने का, कच्चो कच्चो, ओके, चलो आगे का पॉइंट है। ओके, देन ये स्टेप्स है, जो स्टेप्स मैं बहुत अच्छी तरह से आपको ये पढ़ाने बता दूंगा मैं। ओके, आगे ये स्टेप्स है, यानी कि रिएक्शन बैलेंस करने की कुछ स्टेप्स है। अगर ये स्टेप्स आप अच्छी तरह से करोगे, ये स्टेप्स आप अच्छी तरह से प्रिपेयर करोगे, उसके याद रखने के लिए मैं बहुत ट्रिक दे दूंगा आपको। तो ये अगर आप अच्छी तरह से चैप्टर करोगे तो, तो आपका 11th में केमिस्ट्री आपको बहुत ईजी जाएगी, 12th में केमिस्ट्री आपको ईजी जाएगी। यानी कि जिंदगी भर, जिंदगी भर आगे कहीं भी आप केमिस्ट्री का स्टडी करोगे, कहीं भी केमिस्ट्री का स्टडी करोगे तो बहुत अच्छी तरह से आपका केमिस्ट्री का स्टडी हो जाएगा। यानी कि जिंदगी में, लाइफ में, टोटल लाइफ में ये चैप्टर बहुत आपको इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है देखो types of chemical reactions. Chemical reaction, chemical reaction के टाइप्स है। इसमें जो कुछ भी टाइप है, ये है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोले तो क्या है, समझो हमारा एक परिवार है, हमारा एक घर है, अगर हमारे घर में दूसरे भी कुछ नए मेंबर आते हैं तो उन्हें हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं, है ना। नई नई शादी होके दुल्हन अगर हमारे घर में आ गई तो एक मेंबर बढ़ गया, है ना, एक मेंबर बढ़ जाता है। एक मेंबर बढ़ के एक फैमिली हमारी थोड़ी सी बड़ी फैमिली हो जाती है, इसे कहते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन, है ना। और उसके बाद उनके जो कुछ बच्चे होंगे, बाल बच्चे होंगे, वो बड़े होंगे, इस तरह से उनकी फैमिली बड़ी हो जाती है। That is called as combination reaction. दूसरा आके बैठता है फैमिली में, एक नया मेंबर आ जाता है, तो उसे कहते हैं हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ओके, आगे का क्या है एग्जाम्पल, देखो एक एक एग्जाम्पल मैं आपको बता दूंगा, ये एक्टिविटीज वगैरह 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 पूरा पूरा मैं कर लूंगा। ये आपको देखो कॉम्बिनेशन रिएक्शन मैंने आपको बता दिया। उसके बाद है देखो decomposition reaction. Okay, evaporating the dispersion sugar, calcium carbonate, sulphuric acid. Decomposition, decomposition हो जाता है, उसका भी मैं आपको बहुत अच्छी तरह से इसका एग्जाम्पल बताने वाला हूं। इसका भी डिकम्पोज हो जाता है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। ओके, इसके अपघटन अभिक्रिया म्हणतो आपण त्याला, अपघटन अभिक्रिया, अपघटन उसका, अ, एक छोटे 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 पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाता है, उसका डिकम अपघटन होता है उसका। यानी कि बहुत बार ऐसे होता है, कभी-कभी आपके मम्मी पापा का झगड़ा होता होगा घर पे, मम्मी पापा का झगड़ा कभी हुआ है कि नहीं? होता है, हमारे बीच में भी होता है, मेरे मम्मी पापा, पापा का भी होता था। आ, थोड़ा थोड़ा छोटे छोटे चीज़ों पर घर पे झगड़ा तो होना ही पड़ता है बच्चों, लेकिन ऐसा झगड़ा नहीं कि लाठी उठा के एक दूसरे को मारे, बर्तन फेंक फेंक में मारे। ऐसा कभी हुआ है क्या? माँ को गुस्सा आई और माँ के, माँ के बेलन फेंक के मार दिया पप्पा को, और पप्पा आंखें मलते हुए रो के बैठे, ऐसा कभी आपको देखने को मिला क्या? नहीं है। ऐसे झगड़े नहीं, ऐसे झगड़े नहीं कभी। झगड़े कैसे? छोटा सा तो रूठना मनाना, रूठना मनाना, ये तो घर में चलता ही रहता है। आप तो आपके भाई और बहन में बहुत बार झगड़ा हुआ होगा, ठीक है ना, वही झगड़ा, उस टाइप का झगड़ा।
अब बेलन फेंक फेंक के, बर्तन फेंक फेंक के मारना बोले तो वो झगड़ा नहीं, वो झगड़ा कभी नहीं करना घर में। वो तो छोटा रूठना मनाना ये तो होते ही रहता है, है ना। वो जो है ना, जैसे घर में झगड़ा होने के बाद मम्मी पापा का झगड़ा जब होता है, जब एक दूसरे पे रूठ जाते हैं तो वो एक दूसरे को बोलते नहीं, बातें नहीं करते, तब कभी-कभी आपको, अ, यानी कि इंटरफेयर करना पड़ता है, है ना। जब पापा रूठते हैं तो पापा के पास जाके बोलना पड़ता है कि पापा चलो ना खाना खाने के लिए। पापा बोलते हैं नहीं मैं नहीं खाऊंगा, है ना। उसके बाद भाई आता है और पापा को बोलता है चलो ना पापा खाना, नहीं मैं खाऊंगा। उसके बाद वो कौन बोलती है, मम्मी बोल देती है पापा को बोलने के लिए। डायरेक्टली मम्मी जाके बोलती है क्या? नहीं बोलती उस वक्त। उसके बाद लेकिन वो बच्चे जाते मम्मी को बता, हम नहीं, हमसे नहीं सुन रहे, अब तू जाके बोल। वो बोलते हैं मैं नहीं जाऊंगी। फिर भी प्यार रहता है, बाद में गुस्सा धीरे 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 ठंडा हो जाता है और धीरे से जाके पापा को मना देते हैं, चलो ना खाना खाने के लिए, ऐसा मत करो। वो बोलते हैं, वो बाद में देखे हंस के रूठे वाले मियाँ बाद में मान जाते हैं। ओके, उसी तरह से हमारे घर में भी डिकम्पोजिशन होता है। कैसा? अगर घर में जब झगड़ा होता है तो बच्ची, बेटा, बेटी दूर दूर रहते हैं, मम्मी पापा भी दूर दूर रहते हैं, कोई किसी से बात नहीं करता, कोई किसी से डिस्कस नहीं करता। जो कुछ मिनटों के लिए जो कुछ भी वो एटमॉस्फेयर होता है ना, that is called as decomposition reaction. हमारे फैमिली का एग्जाम्पल है। ओके, और आगे जो है ये मैं आपको बताने वाला हूं अपघटन रिएक्शन, त्यानंतर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट, ये देखो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोले तो क्या है, अभी अभी मैंने आपको बताया था डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट में क्या है कि पहला वाला निकल के जाता, यानी कि जो शुरू में आपने देखा था वही एग्जाम्पल है। डिस्प्लेसमेंट ये माइनस होता है। हमारे घर में जब कभी हमारे बहन की शादी हो जाती है ना, बहन की शादी होती है तो हमारे घर से वो दूसरे घर में चली जाती है, यानी कि हमारे घर के मेंबर की संख्या कम होती है, कम होती है, लेकिन हमारी फैमिली छोड़ के वो दूसरी फैमिली में जाती है, ठीक है नहीं। वहाँ होता है कॉम्बिनेशन रिएक्शन और यहाँ होता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेस हो जाती है, हमारे घर से वो डिस्प्लेस हो जाती है। ये एग्जाम्पल हो गया यहाँ का displacement reaction. Double displacement reaction बोले तो क्या है, double displacement reaction, double displacement. कभी कभी आपने ऐसा देखा होगा डबल डिस्प्लेसमेंट, एक घर में कैसा होता है, बहन और भाई की शादी हो जाती है, होती है ना, बहन और भाई की शादी होती है, और बहन और भाई, भाई की जब शादी होती है तो बहन क्या करती है, बहन की शादी होने के बाद बहन क्या करती है, वो अपने ससुराल चली जाती है, बराबर है, इसका हुआ डिस्प्लेसमेंट। ओके, ये चली जाती है और भाई की शादी होने की वजह से दूसरे घर की लड़की इस घर में आ जाती है, ठीक नहीं, एक माइनस हो गया उसके साथ एक प्लस हो गया, इसे कहते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डबल आना और जाना, ये दोनों ही प्रक्रिया वहां आपको देखने को मिलती है। This is the double displacement reaction. एक ही घर में अगर बहन और भाई की शादी होके बहन दूसरे घर में जाती है और बहन की भाई की शादी होके दूसरे घर की लड़की अपने घर में आ जाती है। ऐसा होता है ना कभी, एक ही बार एक ही एक ही मंडप में शादी लगा देते हैं उस वक्त, यानी कि शादी के लायक अगर बहन और भाई बन जाते हैं तो उनका शादी इस तरह से किया जाता है। तो दूसरे घर की लड़की अपने घर में आती है और अपने घर की लड़की दूसरे घर में जाती है। लेकिन आप बोलेंगे सर लड़की घर को छोड़ के जा रही है, घर की ल-, घर लड़की घर छोड़ के जा रही है बोल रहे हैं, आप कभी मेघालय में नहीं गए हो क्या? मेघालय, मेघालय अपना जो सेवन सिस्टर एरिया है ना, चेरापूंजी वगैरह, चेरापूंजी मौसिनराम, मैं वहाँ जाके आया, वहाँ का भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा अगर आपको चाहिए तो। वहाँ चेरापूंजी मौसिनराम हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा रेनफॉल जहाँ होता है वो एरिया, वहाँ क्या होता है, वहाँ शादी होके अपने घर से लड़का बीवी के घर पे जाता है और वहाँ रहता है। वहाँ मातृसत्ता कुटुंब पद्धति है, मातृसत्ता कुटुंब पद्धति है, वहाँ लड़का ससुराल चला जाता है, लड़का ससुराल चला जाता है। ओके, ये हुआ डबल डिस्प्लेसमेंट। उसके बाद endothermic and exothermic processes and reaction. Endothermic and exothermic बोले तो endothermic reaction and exothermic reaction बोले तो हम क्या करेंगे, एंडोथर्मिक बोले तो हीट लेना और हीट देना, ये प्रोसेस यहाँ होती है, ये चैप्टर में होती है, इसमें आप पढ़ने वाले हैं exothermic, endothermic and exothermic reaction. Okay, इसके बाद rate of chemical reaction. Rate of chemical reaction बोले तो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन बोले तो एक केमिकल रिएक्शन समझो हो रही है तो केमिकल रिएक्शन जल्दी होना या स्लोली होना, उसके वो जल्दी और स्लो ये होने में कुछ मटेरियल रहता है कि वो वहाँ रिस्पॉन्सिबल होता है। वो कौन-कौन रिस्पॉन्सिबल रहता है इसके बारे में ये मैं आपको रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन में आपको पढ़ना है और बहुत अच्छी तरह से आपको पढ़ना है। मैंने हेडिंग दी है, हेडिंग में ही आपको बता दिया है how to study this chapter, how to learn this chapter. Okay, the factors affecting the rate of chemical reaction मैं ये आपको आगे बताने वाला हूं। जो है देखो इस तरह से है, एक पार्ट है नेचर ऑफ रिएक्टेंट्स है, जो रिएक्टेंट है उसके ऊपर भी ये डिपेंड करता है। उसके बाद है size of particles of reactant, particle के साइज के ऊपर भी डिपेंड करता है। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, रिएक्टेंट जो रिएक्टेंट्स रहते हैं, रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन किस तरह से रहते हैं उसके ऊपर भी ये रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है। Temperature of the reaction, reaction का टेम्परेचर किस तरह से रहता है, समझो अगर आप एक्सटर्नल हीटिंग देते हैं तो उसका टेम्परेचर कैसा रहता है। कैटालिस्ट, कैटालिस्ट बोले तो अंदर कुछ हम ऐड करने के बाद उसका रिएक्शन किस तरह से बढ़ता है, इसके ऊपर मैं बहुत अच्छी तरह से आपको ये एग्जांपल समझाने वाला हूं। ओके, उसके बाद देखो ये ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन है। ऑक्सीडेशन किसे कहता है, रिडक्शन रिएक्शन किसे कहा जाता है, ये भी मैं आप भाई ये चैप्टर में आपको लर्न करना है। और इसके डेफिनेशंस वगैरह नाइन्थ में आपने थोड़ा सा लर्न किया है, लेकिन यहाँ मैं आपको बहुत अच्छी तरह से पढ़ाऊंगा क्योंकि आपने कुछ भी पढ़ा नहीं है, ऐसा समझ के मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। ओके, और आगे का जो पार्ट है इसमें जो है Can you tell, बताओ क्या बताना है। देखो लुक वगैरह ये है, ये भी पॉइंट है। Okay, which is the reactant in this reaction and which reactant has undergo undergone reduction, ये भी है। ओके, और इसके बाद ये चैप्टर में ऑक्सीडेशन रिडक्शन, उसके बाद ये लास्टली जो है ना करोजन। करोजन किसे कहा जाता है? करोजन, ये करोजन बहुत हमारे डेली लाइफ से रिलेटेड है, बहुत बहुत। हम सोने के ही दागिने क्यों बनाते हैं, सोने के ही ऑर्नामेंट्स क्यों बनाते हैं, लोखंड के क्यों नहीं बनाते, ये करोजन के ऊपर है, है ना। इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया। अभी अभी जो exam, exam हो गई ना, उसी exam में इसके ऊपर करोजन के ऊपर थोड़ा सा एग्जाम्पल पूछा गया है। ये देखो यही था पूरा, पूरा यही था, पूरा यही था, लेकिन खाली एक जो डायग्राम थी ना, ये डायग्राम अलग थी, ये exam में पूछा गया था। अभी जो मार्च में exam हो गई ना, ये मार्च के exam में ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसके ऊपर पूछा गया था। खाली वहां ऊपर देख के आपको आंसर लिखना था, वो भी बच्चों को नहीं जमा, बच्चों को, बहुत सारे बच्चों को वो भी एडजस्ट नहीं हुआ। ओके, उसके बाद रॅन्सिडिटी, रॅन्सिडिटी बोले तो खवटपणा। खवटपणा आपण बऱ्याच वेळेस म्हणतो ना आपल्या घरामध्ये वगैरे, बऱ्याच जणांना म्हणत असतो, काय एखाद्यानं बोलत बोलत काहीतरी वक्ट बोलून जातच असतो, वक्ट बोलून जातो तो कुचकं बोलतो काहीतरी, कुचकं बोलल्याबरोबर बाजूचा बसतो, काय आहेस रे, काय खवट बोलतो रे तू, काय खवट स्वभावाचा आहेस, असं म्हणतो ना आपण. ते रॅन्सिडिटी, अ रॅन्सिडिटी म्हणजे शेंगदाणे असतात ना, शेंगदाणे खवट होतात, तेलसुद्धा खवट होतं बऱ्याच वेळेस, तेल, तेल अ, आणून जर पॅकिंग करून ठेवलं तर ते खवट होतं. बऱ्याच वेळेस आपण डोक्याला लावायचं जे खोबरेल तेल वापरतो आपण, कोकोनट ऑइल वापरतो, ते सुद्धा खवट होतं. मग खवट का होतं, त्याच्या पाठीमागचे रिजन. आणि नंतर हा पार्ट आहे आपला एक्झरसाइजचा. ओके, हा ही फिगर परीक्षेमध्ये पडली होती, जशास तशी परीक्षेत विचारली होती आता मार्चमध्ये झालेल्या, आणि यातून या एक परी या फिगरवरनं प्रश्न विचारले होते, ते सुद्धा बऱ्याच विद्यार्थ्यांना जमले नाहीत मित्रांनो. ये भी क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों को इसका आंसर देना नहीं आया, नहीं आया, बहुत सारे बच्चे इसमें फेल हो गए. साइंस फर्स्ट पेपर में, सेकंड पेपर में, बहुत सारे सेकंड पेपर में भी बच्चे फेल हो गए. ओके, तो इस तरह से, तो इस तरह से आपको ये चैप्टर नंबर जो है हमारा, जो थर्ड नंबर का चैप्टर, इस तरह से आपको ये बीट आपको प्रिपेयर करने हैं. और इस तरह से एग्जाम्पल जो मैंने आपको रनिंग में एग्जाम्पल दिए, ये एग्जाम्पल को कंपैरिजन करके आपको ये लर्न करना है. ओके, तो दो-, दोस्तों इस तरह से हमें ये chemical reactions का जो हमारा जो चैप्टर है, ये चैप्टर इस तरह से हमें प्रिपेयर करना होगा, हमें तैयारी करनी होगी और थोड़ा भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है. मैं आपके साथ हूँ, आपके साथ रहूँगा. अभी इस वीडियो के लिए अभी हम यहाँ ठहरते हैं, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. तब तक जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बच्चों, बाय बाय.